हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है कि हमारा जो यूपी बोर्ड का क्लास टेंथ का सिलेबस है उसमें फर्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चंस MCQ type questions आने वाले हैं। तो आज हम from the diary of Anne Frank के MCQ टाइप क्वेश्चंस को देखेंगे। पहला क्वेश्चन है हमारा, what was the subject on which she had to write? What was the subject, subject क्या था on which she had to write, जिस पर उसे लिखना था। किसको? Anne Frank को। ठीक है, शी के स्थान पे Anne Frank आएगा अगर एग्जाम में आएगा तो। ठीक है, तो क्या टॉपिक था? वो है बहुत ज़्यादा टॉकिंग करती थी मिस्टर कीसिंग की क्लास में। तो जो मिस्टर कीसिंग थे उन्होंने टॉपिक क्या दिया था? नेसेसिटी ऑफ टॉकिंग, बात करने की आवश्यकता। तो हमारा यहाँ पे option C is correct. Question number two, what was topic of the essay written by Annie? Annie के द्वारा जो लिखा गया निबंध था उसका टॉपिक क्या था? अब हमको हमको फिर से तीन ऑप्शन दे दिए, चार ऑप्शन दे दिए हैं, my diary, a chatter box, a letter box, none of the above. तो क्या टॉपिक दिया था अगेन उन्होंने? ए चैटर बॉक्स। तो यहाँ पे हमारा B option is correct. How does Annie explain her father? Annie अपने पिता को किस प्रकार से एक्सप्लेन करती है? तो वो शी कहती है, आ, मतलब जो एनी है वो कहती है कि जो उसके पिता हैं वो क्या है, मोस्ट एडोरेबल फादर हैं, सबसे पूजनीय पिता हैं। ओके, तो मोस्ट एडोरेबल फादर, ये option A is correct. Who is Annie's long awaited friend? Annie की जो लॉन्ग अवेटेड फ्रेंड है या लॉन्ग लंबे समय से प्रतीक्षित मित्र है वो कौन है? कौन है? Option C is correct, her diary. How does she want to begin her diary? वो अपनी डायरी की शुरुआत कैसे करना चाहती है? एक इंट्रोडक्शन देके, by giving an introduction, option B is correct. Question number six देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे पूछा गया है on which date, on which date did Annie record the incident of in Mister Keesing's class in her diary? अपनी डायरी में मिस्टर कीसिंग की क्लास वाली जो इंसिडेंट है, घटना है, उसे एनी किस डेट को रिकॉर्ड करती है? आंसर हमारा option C is correct, twenty June nineteen forty two. Question number seven है, which city were Annie and Margot sent to live with their grandmother? किस शहर में एनी और मार्गोट को उनकी दादी माँ के पास रहने के लिए भेज दिया गया था? तो कहाँ पर रहने के लिए भेज दिया गया था? Option B is correct, Aachen.
Who was the only survivor of from Annie's family? Annie के परिवार का एकमात्र सर्वाइवर कौन था? एकमात्र जो जीवित बचा हुआ व्यक्ति कौन था? कौन थे? एनी के Annie's father. Option B is correct, Annie's father, Annie के पिता। How many siblings did Annie have? Annie के कितने भाई बहन थे? कितने थे? ओनली वन, और and she was her sister Margot Frank. केवल एक बहन थी, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन एक is correct. What name was her book published with? किस नाम से उसकी जो डायरी थी वो प्रकाशित की गई थी? The diary of a young girl. जो ओरिजिनल बुक थी जो डच भाषा डच लैंग्वेज में पब्लिश की गई थी, उसका नाम क्या था? The diary of a young girl के नाम से प्रकाशित की गई थी। अब हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर ग्यारह हमारा क्या कहता है? What did she write in her last essay? उसने अपने लास्ट एसे में, अंतिम निबंध में क्या लिखा था? किसने? Anne Frank ने। तो यहाँ पे शी, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो यहाँ पे शी के स्थान पे एनी लिखा होगा या Anne Frank लिखा होगा। तो लास्ट लास्ट एसे में ए पोएम, एक पोएम लिखी हुई थी। अंतिम जो उस लेसन था वो सॉरी ऐसे था, निबंध था उसका, उसमें उसने एक पोएम लिखी थी, पोएम के रूप में लिखी लिखा था वो ऐसे। What language was the diary originally written in? किस भाषा में ओरिजिनली ओरिजिनल जो डायरी है Anne Frank की किस भाषा में लिखी हुई है? तो डच लैंग्वेज में। Why was Mister Keesing annoyed with her? Mister Keesing क्यों उससे नाराज रहते थे? तो यहाँ पे हम, हमारा option B is correct, she was talkative. वो है बहुत ज़्यादा टॉकेटिव थी, बहुत ज़्यादा बात करती करने वाली थी, बहुत ज़्यादा बात करती थी क्लास में, इसलिए वो नाराज़ रहते थे, टॉकेटिव, ठीक है। Why does Annie want to keep a diary? Annie diary लिखना क्यों चाहती थी? और इसका option A is correct, she has no close friend, उसका कोई घनिष्ठ मित्र नहीं था। और हमारा जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, who would Annie allow to read her diary? Annie अपनी डायरी को किससे पढ़ने देगी? तो option C is correct here, a real friend if she got one. यदि उस ये रियल फ्रेंड, एक वास्तविक सच्चे मित्र को यदि उसे कोई मिल जाता है तो, ठीक है। तो ये थे हमारे Anne Frank के कुछ इम्पोर्टेंट MCQ टाइप क्वेश्चंस, ठीक है। मिलते हैं अगले किसी चैप्टर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।